अब बात समझ में आ गई? अब अगर मैं आपसे कहूं कि सर नहीं 19 डिगरी और 60 मिनट में 59 मिनट और एक मिनट अलग कर दूँ तो एक मिनट में कितने सेकेंड तो फिर क्या आए गया हमारे पास पिर हमारे पास आएगा 19 डिगरी 59 मिनट 60 सेकेंड सब बच्चे बताओ समझ मे आ गया गया? यह सर्ट पहली चीज तो यह है अब दूसरी चीज समझ लो दूसरी चीज क्या समझ लो कि बई मैं आपसे कह रहा हूं वन डिगरी इस इकोई स्टू 60 मिनट तो अगर मुझे डिगरी से मिनट में चेंज करना है तो 60 से मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा लेकिन अगर मिनट से डिगरी में करना है चोटे से बड़े में करते हैं तो आपको पता है क्या करना होता है? डिवाइड करना होता है तो 1 by 60 डिगरी इसी तरह से 1 minute is equals to 60 seconds तो 1 second is equals to 1 by 60 minutes और अगर इसे और डिवाइड करूं तो 1 by 3600 डिगरी यह हमें करना है तो हमारे पास जो एक दियावा है यह हमारे पास दियावा है first का second part आप सब बच्चे देख लीजए minus 47 degree 30 minute आप से कहरा इसको radian में change करो radian में change करने का सीधा तरीका है 5 by 180 से multiply करना है लेकिन तब करना है जब हमारा angle degree में हो और ये minute में भी है तो इसे मिनट को हटाओ तो मुझे बताओ मिनट को डिगरी में करने के लिए क्या करूँ किस से 60 60 से शाबाज तो यह डिगरी हो गया तो यह हो गया बिटे माइनस 47 एंड हाफ डिगरी इस मिक्स फ्रेक्शन को प्रोफर फ्रेक्शन में करो प्रेक्शन में करोगे तो क्या होगा माइनस 95 बाइट इन्टू पाइबाइब वन एटी तो तू से हमारे पास क्या हो जाएगा 95 पाइब से गर हम कैंसिल करें तो कितना आएगा 19 और 5 से करें तो कितना आएगा तो 36 तो 36 तू जा कितना आएगा 72 रेडियन यह अंसर तो समझ में आ गया यह सर प्रेक्शन गुट चलो जी कुशन और देखो ओफ वाई प्रेली एक्सरसाइज कतम हो गई हमारी अगर कॉंसेप्ट आपको थोड़ा सा भी समझ में आया होगा तो हमारी पहली इक्सरसाइज कतम हुब गया झाल झाल झाल